नमस्कार बच्चों। बच्चों आज इस वीडियो में हम लोग नाइन्थ क्लास मैथ्स का session ending exam question paper discuss करने वाले हैं। ये सैम्पल पेपर है आपका Kendriya Vidyalaya के नए पैटर्न पर बेस्ड। अब यूँ तो नाइन्थ और इलेवेंथ में संगठन ने जो एग्ज़ाम का पैटर्न है उसमें कुछ चेंज नहीं किया है, लेकिन आप देखेंगे कि ब्लूप्रिंट जो पहले था और जो अब है उसमें मेजर चेंज है। जो आपके कुछ इजी चैप्टर्स हैं उनकी वेटेज बढ़ा दी गई है, जो कुछ डिफ़िकल्ट चैप्टर्स हैं उनकी वेटेज थोड़ी सी कम कर दी गई है। कहने का मतलब है पेपर को थोड़ा सा ईजी बनाने की कोशिश की गई है। कुछ चैप्टर्स को तो सीबीएसई ने ही रिमूव कर दिया है, कुछ पार्ट्स आपके जो टेंथ में इतने यूज़फुल नहीं होंगे उनको रिमूव कर दिया गया है। सो, इससे जो लास्ट वीडियो है मेरी उसमें मैं हम लोगों ने ब्लूप्रिंट डिस्कस किया था, किस तरीके से एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना है आपको वो भी डिस्कस किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है प्लीज़ एक बार उसको देख लीजिए, क्योंकि उससे आपको बहुत हेल्प हो जाएगी अब से एग्ज़ाम की तैयारी करने में, क्योंकि अब टाइम ज़्यादा नहीं है और हार्ड वर्क करने का अभी थोड़ा सा स्मार्ट वर्क हम लोगों को करना पड़ेगा। ओके, बाकी मैं आपको पेपर दिखा देती हूँ कैसा सैम्पल पेपर कैसा दिया है संगठन ने, कि ऐसा पेपर आएगा बच्चों को दिखाने के लिए। अब इसमें से कितने क्वेश्चंस आपको आते हैं that you will see. बाकी मैं थोड़ी सी हेल्प भी कर दूंगी आपको किस तरीके से आंसर्स आपको पता करने हैं, वो भी हिंट दे देंगे आपको। पहला क्वेश्चन है आपका, what is the value of polynomial p of x this at x equals to two. इसमें सिंपल आपको एक्स की जगह टू पुट करना है। जैसे पी ऑफ एक्स अगर इतना है तो पी ऑफ टू आपका हो जाएगा two square minus five into two minus six. सिर्फ एक्स की जगह आप टू पुट करोगे, so this will be four, five two ज़ार ten minus six, four minus sixteen, this is equals to minus twelve. ये आपका आंसर हो जाएगा फर्स्ट का। Write two sorry write any one irrational number between two and four. Irrational number सिर्फ दो ही होते हैं आपके, या तो नॉन रिपीटिंग नॉन टर्मिनेटिंग, जो ना रिपीट हो रहे हो ना टर्मिनेट हो रहे हो, और एक रूट के अंदर वो नंबर जो किसी के कंप्लीट स्क्वायर नहीं है। तो ऐसे नंबर्स के बीच में नंबर लिखने का सबसे अच्छा तरीका ये है टू। टू को रूट में देखिए आप क्या लिख सकते हैं, रूट फोर, फोर को लिख सकते हैं रूट सिक्सटीन। कहने का मतलब है कि इनके बीच में जितने भी नंबर्स हैं, root five, root six, root seven, root eight, root nine को छोड़ के because उसका थ्री हो जाता है, root ten, root eleven, root twelve, जितने भी नंबर्स हैं यहाँ पर सभी इरेशनल नंबर्स हैं, क्योंकि किसी के कंप्लीट स्क्वायर नहीं होते। और आप इनको रूट में अगर रख देते हैं तो बीच में कोई भी नंबर उठा लीजिए रूट फोर और रूट सिक्सटीन के बीच में, लाइक रूट इलेवन, ये टू और फोर के बीच में ही आएगा क्योंकि टू जो है वो रूट में रूट फोर लिखा जाता है और ये रूट सिक्सटीन लिखा जाता है, तो ऑब्वियसली रूट इलेवन इनके बीच में होगा। तो आप कुछ भी लिख दीजिए, root five, root seven, root eleven, root ten, anything. अगला क्वेश्चन है, in the following figure triangle A B C is congruent to triangle Q P R, find the angle of R.
इसमें थोड़ा सा कॉरस्पॉन्डिंगली आपको देखना पड़ेगा। एंगल ए जो है वो क्यू के इक्वल है, तो यानी कि ए अगर 60 है तो क्यू भी 60 होगा। यहाँ से कई बार बच्चे मिस्टेक करते हैं, ए को पी के इक्वल रख देते हैं क्योंकि उनको लगता है कि ये कॉरस्पॉन्डिंगली इक्वल होते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। कॉरस्पॉन्डिंग आपको यहाँ से एंगल्स देखने होते हैं। बी किसके इक्वल है, बी पी के इक्वल है, तो बी अगर 70 है तो पी भी 70 होगा। ये सी पी सी टी से होते हैं, corresponding part of congruent triangles. अब आपको आर पूछा हुआ है, इसमें एंगल्स हम प्रॉपर्टी लगा दीजिए, दो ट्रायंगल्स तो आपको पता लग ही गए हैं। 60 प्लस 70 इज 130 और टोटल सम कितना होता है तीनों एंगल्स का ट्रायंगल के 180, तो 180 माइनस 130 इक्वल्स टू 50 डिग्री। तो यानी कि एंगल are जो है आपका that will be equals to 50 degree. Okay, next, what is the surface area of a solid hemisphere of radius R? R radius का जो हेमिस्फीयर होता है उसका टोटल सरफेस एरिया आपको बताना है। Total surface area of hemisphere होता है, हेमिस्फीयर होता है 3 pi r square. Volume of two sphere are in the ratio 64 ratio 27, find the ratio of their radii. दो स्फेयर्स हैं, मान लीजिए एक की रेडियस कैपिटल आर है, एक की स्मॉल are है, तो इसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा 4 बाई थ्री पाई आर क्यूब, और इसका कितना हो जाएगा 4 by three pi R cube. Ratio में कितना है, this is equals to 64 by 27। 4 by three से 4 बाई थ्री कैंसिल, पाई से pi cancel, R cube by R cube 64 by 27 बचता है आपका। अब आर बाई are देख लीजिए कितना होगा, ये क्यूब हटा दीजिए, उधर क्यूब रूट में चले जाएंगे, आर बाई are हो जाएगा cube root 64 by 27। 64 किसका क्यूब होता है, 4 का, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन, फोर ज़ार सिक्सटी फोर, और 27 होता है 3 का, थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री ज़ार ट्वेंटी सेवन। तो यानी कि R ratio R equals to four ratio three हो जाएगा। So answer will be four ratio three. Next, find the range of the following data. Range क्या होती है, रेंज होती है highest value minus lowest value in this distribution. Highest value कितनी है आपकी, 100, I don't think 100 से कोई बड़ा है नंबर यहाँ पर, और लोवेस्ट वैल्यू कितनी है, अ, 46 क्या, यस 46 I think, इससे छोटा कोई नंबर नहीं है। तो आप लिखेंगे range equals to 100 minus 46 यानी कि 54। That's all. Write the degree of the polynomial. इसकी, इस पॉलिनोमियल की डिग्री लिखिए। डिग्री होती है एक्स की हाईएस्ट पावर जो है, लेकिन एक्स के उस पावर के साथ को भी होना चाहिए कोई। जैसे यहाँ पर 0 x to the power 5 लिखा हुआ है, तो ये तो 0 ही हो जाएगा। एक्स की पावर 5, डिग्री वैसे इसकी 5 होगी, देखने से जैसा आपको लगेगा, कंफ्यूज करने के लिए क्वेश्चन दिया हुआ है ये, लेकिन x to the power 5 को मैथ्स में आके कोई को मिला नहीं, क्योंकि कुछ है ही नहीं, 0 है बस उसके साथ। तो यानी कि जब तक, जब तक, अ, इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स को मैथ्स में कोई को नहीं मिलता, कोफिशिएंट नहीं मिलता, तब तक वो पॉलिनोमियल में नहीं आ सकते। जैसे एक्स स्क्वायर भी है अगर, तो इसको 1 मिला हुआ है आगे, या फिर फाइव एक्स स्क्वायर है, इसको 5 मिल गया, माइनस फाइव मिल गया, जो भी, तो इनके बिना ये एग्जिस्ट नहीं कर सकते, क्योंकि x to the power 5 को कुछ नहीं मिला, 0 है इसके आगे, इसलिए ये है ही नहीं इस इक्वेशन में, ये एक्स्ट्रा ही दिया हुआ है। तो यानी कि इसकी वो कितनी हो जाएगी डिग्री? डिग्री होती है highest power, highest power is four, that means the degree will be four. Next, find the zero of the polynomial. इस पॉलिनोमियल के जीरो निकालिए, वेरी इजी क्वेश्चन। जब भी जीरो निकालने होते हैं इक्वेट कर दीजिए जीरो से, एक्स की वैल्यू आ जाएगी। ये फाइव उधर जाकर माइनस फाइव हो जाएगा, minus five by two. A B C D is a rhombus such that angle A C B is forty degree. A C B, A C B, okay, this is forty degree. Find A D B, A A D B, ये वाला एंगल आप लोगों को निकालना है। ओके, अब रोम्बस की एक प्रॉपर्टी होती है कि इसके डायगोनल्स एक दूसरे को 90 डिग्री पर बाइसेक्ट करते हैं, और ये प्रॉपर्टी सिर्फ दो ही उसमें पाई जाती है क्वाड्रिलेटरल में। वन is a square जिसमें कि सभी प्रॉपर्टीज होती है, और सेकंड आपके रोम्बस में। तो कहने का मतलब है this angle is 90, ये 90 है, ये 40 है, तो आप ये एंगल फाइंड कर सकते हैं एंगल सम प्रॉपर्टी से। 40 प्लस 90 इज 130, तो ये हो जाएगा 50। इसको कंप्लीट लिख लीजिएगा, मैं सिर्फ हिंट ही दे रही हूँ आपको। ये 50 हो गया आपको तो, लेकिन ये निकालना है, तो ये दोनों एंगल किस टाइप के हैं, this and this. ये देखिए आपका यहाँ पर जेड फॉर्म हो रहा है, और वैसे भी इसके ऑपोजिट साइड्स जो है पैरेलल होती है रोम्बस की, तो यानी कि ये आपके ऑल्टरनेट एंगल्स हैं। अगर ये एंगल 50 है तो angle A D B, A D B is also equals to 50 degree, so A D B 50 degree हो जाएगा। Next, for what value of x plus y in the given figure will A B C be a line. X plus Y की किस वैल्यू के लिए ए बी सी एक लाइन होगी, और आपको अपने आंसर को जस्टिफाई भी करना है। ओके, ए बी सी को आपको एक स्ट्रेट लाइन बनाना है, आप जानते हैं, तो आपको इस लाइन को नीचे यहाँ पर डालना पड़ेगा, ए यहाँ पर आ जाना चाहिए आपका इधर, और फिर ये एंगल कितने का हो जाएगा, 180 डिग्री का। एक जो कंप्लीट, अगर ये दोनों एक लाइन है ए बी सी, तो यानी कि वाई और एक्स क्या होंगे, लीनियर पेयर होंगे, then they, they will be linear pair and sum of linear pair is 180 degree. बस ये इसकी जस्टिफिकेशन है। If A B C is a line, angle Y plus X is equals to 180 degree, that means they will be linear pair. Linear pair always lie on a straight line, that is why A B C will be a straight line. Okay, next, in this given figure if AOB is diameter of the circle and AC is equals to AB, okay, AC is equals to AB भी है, ये straight line भी है एक। Find CAB, CAB ये एंगल आपको फाइंड करना है। ओके, अगर ये 180 डिग्री है तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, this is 90 degree. Why? दो प्रॉपर्टीज में लगती है, एक तो ये वाली कि सेंटर का एंगल जो है अदर पार्ट में बने हुए एंगल का डबल होता है, या फिर अदर पार्ट में बना हुआ एंगल हाफ होता है। दूसरी आपके सिंपल यही है कि सेमी सर्कल में जो एंगल होता है कहीं भी बना दीजिए वो 90 डिग्री का ही होगा हमेशा। इस प्रॉपर्टी को याद रखना, टेंथ क्लास में बहुत बार ये यूज़ होगी आपकी। चलिए खैर, तो ये कितनी डिग्री का एंगल हो जाएगा हमारा अब 90 डिग्री का, because centre पे 180 है। अब क्योंकि ये इसके इक्वल है और किसी भी ट्रायंगल में अगर दो साइड इक्वल है उनके ऑपोजिट एंगल्स भी इक्वल होते हैं, that means यहाँ पर angle A equals to angle B हो जाएगा, angle A equals to angle B, angles opposite to equal sides of triangle. और आप जानते हैं A plus B plus C तीनों एंगल्स का सम कितना हो जाएगा 180 एंगल सम प्रॉपर्टी से। एंगल ए तो सी तो आपको पता है 90 है, ए प्लस बी दोनों की जगह मैं ए प्लस ए लिख सकती हूँ because ए और बी तो आपस में इक्वल ही है और हमें ए चाहिए तो बी की जगह भी ए ही लिख देते हैं। This is equals to one eighty, A plus A is double angle A equals to ninety, उधर जाके माइनस होगा नाइन्टी डिग्री तो एंगल ए हो जाएगा ninety by two, that means forty five degree. तो ये जो है आपका सेंटर का एंगल ये forty five degree, cent not centre, angle C A B is forty five. Okay, चलिए आगे आते हैं। ये कितने मार्क का क्वेश्चन है आपका? वन मार्कर सी चल रहे हैं अभी तो। In the given figure angle A B C is twenty degree, ये वाला एंगल ट्वेंटी है। Find A O C, A O C बताइए। अब ये जो ए सी है यही दोनों एंगल बना रही है, ए ओ सी और ए बी सी। ये लेकिन ए ओ सी सेंटर पर बना रही है, ये अदर पार्ट में बन रहा है। तो अगर ये ट्वेंटी है तो सेंटर का एंगल हमेशा डबल होता है, that means A O C will be forty degree. ये वाला क्वेश्चन कंपैरेटिवली ईजी है। Three angles of a quadrilateral, this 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 is find fourth angle, very easy question. Angle sum property लगा दीजिए, चारों एंगल्स का सम क्वाड्रिलेटरल में थ्री सिक्सटी होता है, तो seventy five plus seventy five plus ninety plus मान लीजिए let fourth angle be x, x equals to three sixty degree, seventy five seventy five one fifty, one fifty plus ninety is two hundred and forty, two forty plus x three sixty, तो एक्स हो जाएगा three sixty minus two forty, that means one twenty degree. Okay, तो ये फोर्थ एंगल वन ट्वेंटी डिग्री हो गया। Find the surface area of four walls of a cube whose cube है, अच्छा साइड है आपकी फाइव, चारों वॉल्स का आपको एरिया निकालना है, यानी कि आपको सी एस सी निकालना है। C S C of cube होता है फोर ए स्क्वायर, यानी कि फोर इंटू साइड का square, four into twenty five, twenty five four ज़ार हंड्रेड स्क्वायर सेंटीमीटर या सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आपका चारों का सरफेस एरिया हो जाएगा फोर वॉल्स का। अगला क्वेश्चन है, in which case of quadrilateral diagonals are perpendicular to each other. ये मैंने कहा था आपको कि सिर्फ दो में ही ये प्रॉपर्टी मिलती है, वन is rhombus, और ये बहुत यूजफुल प्रॉपर्टी है, कई बार आपको रोम्बस देके बहुत सारी चीज़ें प्रूव हो जाती है इस प्रॉपर्टी की वजह से। एक रोम्बस में होती है और एक ये होती है आपके स्क्वायर में। स्क्वायर में तो सभी चीज़ें होती है जो किसी भी क्वाड्रिलेटरल में हो, साइड भी ऑपोजिट होती है, एंगल भी 90 पर करते हैं, बाइसेक्ट भी करते हैं, ऑप-, सारी ऑपोजिट साइड भी इक्वल है, चारों साइड भी इक्वल है, सारी प्रॉपर्टीज, डायगोनल्स भी इक्वल है, स्क्वायर में होती है, बट रोम्बस में और इसमें एक स्पेशल वो होता है कि इनके डायगोनल्स 90 पे करते हैं और बाकी किसी के 90 डिग्री पर बाइसेक्ट नहीं करते। Using ruler and compass draw an angle of 90 degree. ये क्वेश्चन जैसे जब मैंने आपको ब्लूप्रिंट बताया तब मैंने कहा था कि इस चैप्टर से एक क्वेश्चन आएगा आपका वन मार्क का और एक आएगा आई थिंक फोर मार्क का या फाइव मार्क का। तो वन मार्क में यही एक क्वेश्चन बनता है, आपको एक एंगल बनाने के लिए दे दिया जाएगा। तो इस बार आपको फर्स्ट एक्सरसाइज की भी प्रैक्टिस करनी होगी। 90 डिग्री आप कैसे बनाते हैं, एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लीजिए, थोड़ा सा कंपास ओपन करिए, यहाँ पर कंपास रखिए, एक आर्क लगाइए, फिर उतना ही डिस्टेंस रखिए, यहाँ पर कंपास रखिए, एक आर्क और लगाइए, 60 हो गया, फिर यहाँ पर कंपास रखिए, एक आर्क और लगाइए, ये 120 हो गया। 60 और 120 के बीच का एंगल होता है 90। अब यहाँ पर कंपास रखिए, एक आर्क ऊपर लगाइए, यहाँ से एक आर्क ऊपर लगाइए, इस जहाँ पर ये कट करता है लाइन को मिला दीजिए, दिस इज़ 90 डिग्री। और इसमें आपको स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन नहीं लिखने होंगे।
Next question, in the given figure side Q R, इसमें साइड क्यू आर जो है of triangle P Q R has been produced to S, S तक हमने इसको बढ़ा दिया है। ये हमें 115 दिया हुआ है, एंगल पी 45 दिया है, फाइंड एंगल क्यू। अब अगर आपको एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी पता हो ट्रायंगल में, ट्रायंगल में ये होता है कि अगर आप एक साइड को बढ़ा देते हैं किसी भी साइड को, तो जो ये एक्सटीरियर एंगल होता है this is equal to sum of other interior two angles rather than its, uh, corresponding its adjacent angle. इसको छोड़ के बाकी जो दो एंगल्स हैं आपके एडजेसेंट को छोड़ के इन दोनों के सम के बराबर बाहर वाला एंगल होता है। तो यानी कि 45 प्लस क्यू के बराबर बाहर वाला एंगल 115 होगा। That means 45 plus angle Q is equals to 115, तो angle Q equals to 115 minus 45 0, 11 minus 4 is 7, तो ये हो जाएगा 70 degree. Okay, next in the given figure B C is equals to C A, ये जो है इसके बराबर है, एंगल ए 40 डिग्री है, then find angle A C D. A C D ये वाला एंगल कितना है ये आपको निकालना है। अगेन सेम ही है, वही प्रॉपर्टी लगेगी। अच्छा ए सी डी ए, ओके ये एंगल फाइंड करना है, डन। ये दोनों साइड अगर बराबर है इनके ऑपोजिट एंगल्स भी बराबर होंगे। That means if this is 40 then B is also equals to 40, और बाहर, बाहर वाला एंगल सॉरी इन दोनों के सम के इक्वल होता है, so this will be 80 degree. चलिए in the given figure A D C is 130, okay ये 130 है, chord B C is equals to chord B E, एक सेकेंड ये इंपॉर्टेंट है, बी सी ये वाली कॉर्ड इक्वल्स टू बी इस वाले कॉर्ड के इक्वल है। Find C B A, C B A, C B A that means this angle we have to find out. अब देखिए ये जो इतनी सारी चीज़ें आपको दी हुई है ये इसके इक्वल दी हुई है, इसका कोई यूज़ है ही नहीं। एक्चुअली में बहुत सिंपल क्वेश्चन है, अगर आपको साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की प्रॉपर्टी पता है तो 2 सेकंड में ये हो जाएगा। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होता है जिसके चारों जो कॉर्नर्स है वो सर्कल के ऊपर हो और उसकी एक ही प्रॉपर्टी होती है कि ऑपोजिट एंगल का सम 180 होता है। तो ये देखिए यहाँ पर ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, A B C D is cyclic क्योंकि चारों के चारों पॉइंट सर्कल के ऊपर है। That means sum of opposite angle 130 plus angle B, ये वाला एंगल जो है दोनों का सम 180 हो जाएगा। तो अगर ये 130 है तो this is equals to 50 degree. ऐसे ये 1 मार्क का क्वेश्चन है, ये साइड एक्स्ट्रा बढ़ाई हुई है, ये जो दो साइड्स आपको यहाँ पर दिख रही हैं this and this, ये सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए बढ़ा के आपको इक्वल वगैरह दे दी है, बाकी those are of no use. I think 1 mark का ही होगा। हाँ नेक्स्ट अब आते हैं सेक्शन 2 में। जैसा कि इस बार बताया गया था 10th class की तरह 9th class में भी आपकी, अ, जो वर्ड प्रॉब्लम्स है जो कि केस स्टडीज़ हैं वो आ रही है। तो देखिए कैसी आएंगी case study. On environment day class 9 students got five plant of five plants of mango. Class 9 के बच्चों को 5 प्लांट्स मिले मैंगो के, सिल्वर ओक के, banyan tree and amla from the soil department. Okay, students planted the plants in their noted location X and Y. यहाँ पर बच्चों ने उनको, अ, प्लांट कर दिया। ऑब्जर्व करिए ग्राफ को और आंसर करिए क्वेश्चन के। ओके, यहाँ पर उन्होंने ऑरेंज लगाया, यहाँ पर बैनियन, यहाँ पर आंवला, मैंगो और सिल्वर ओक।
चलिए, in the above graph what is the type of polygon? ये कैसा पॉलीगन है? One two three four five, पाँच साइड है, that means it is a pentagon. Option आपका ए ही सही है। In the given figure the abscissa of point where the amla tree is planted, amla tree जहाँ पर प्लांटेड है यानी कि यहाँ पर, इसका एब्सिस का बताइए कितना है। अब ये दो चीज़ें आप समझ लीजिए क्योंकि कई बार बच्चों को प्रॉब्लम रहती है। एब्सिस का हम लोग बोलते हैं एक्स कोऑर्डिनेट को ऑर्डिनेट, और ऑर्डिनेट बोलते हैं वाई कोऑर्डिनेट को, एब्सिस का एंड ऑर्डिनेट। तो यहाँ पर यानी कि वो पूछ रहा है इसका एक्स कोऑर्डिनेट बताइए, तो एक्स एक्सिस पर ये माइनस टू इसका एक्स कोऑर्डिनेट है, तो ऑप्शन आपका बी करेक्ट होगा। The distance of silver oak from X axis, silver oak कहाँ है? ये रहा, इसकी डिस्टेंस एक्स एक्सिस से कितनी है? Again an easy one, one centimetre, two centimetre, three centimetre, four, क्योंकि ये वन वन सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर आपके ग्राफ में होते हैं, तो यानी कि फोर यूनिट है, centimetre unit whatever. The coordinate of location point of orange tree, orange की, अ, लोकेशन पॉइंट बताइए। ऑरेंज का एक्स तो जीरो है क्योंकि एक्स एक्सिस पे वो लेफ्ट राइट गया ही नहीं, सेंटर से सीधा ऊपर ही है वो, तो यानी कि zero comma seven, that means option आपका, अ, जीरो कॉमा ए ही सही है। Next, the coordinate where the line joining the location point of banyan and silver tree meet the Y axis. Banyan tree और सिल्वर ट्री को जब आप ज्वाइन करेंगे तो वाई एक्सिस पे जहाँ पे वो मिलेंगी, बैनियन ट्री और सिल्वर ओक, ये ड्रॉ की हमने सीधी लाइन, वाई एक्सिस को किस पॉइंट पे मिल रही है? वाई एक्सिस को मिलेगी ये जीरो कॉमा फोर पर, zero comma four, D option is correct. Okay, तो इस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। इस चैप्टर को बहुत अच्छे से आप थोड़ा कॉन्सेप्ट समझ के प्रिपेयर करेंगे। Next, there are two type of taxi fare in the city. दो टाइप के टैक्सी फेयर्स हैं। फर्स्ट किलोमीटर के लिए फेयर है रुपीज़ फोर, सब्सिक्वेंट डिस्टेंस के लिए टू। ये क्वेश्चन मैं आपको ब्लू प्रिंट वाली है उसमें भी बता चुकी हूँ वीडियो में कि इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। टाइप टू जो टैक्सी का फेयर है is three per kilometre, taking the distance covered X and total fare Y. Okay, क्या करना है कि अच्छा ठीक, चलिए पहले तो दोनों की इक्वेशन बना लेते हैं। ये वाली जो टैक्सी है पहले किलोमीटर के लिए चार रुपये लेती है, सब्सिक्वेंट के लिए टू। That means अगर आपको कितनी डिस्टेंस कवर करनी है एक्स, तो पहले के लिए लेगी ये फोर और फिर बाकी जो एक्स माइनस वन बचा, क्योंकि पहले किलो वन किलोमीटर के लिए आप ऑलरेडी पे कर चुके हैं, एक्स माइनस वन को लेगी टू के अकॉर्डिंग। टोटल फेयर कितना हो जाएगा आपका four plus two X minus two, यानी कि four minus two is two, two plus two X. ये फेयर है आपकी पहली टैक्सी का। और दूसरी तो थ्री पर किलोमीटर ही ले रही है, आपको एक्स किलोमीटर जाना है तो वो लेगी थ्री एक्स। इसको थोड़ा सा ध्यान रखना, two X plus two and three X. Okay, what type of taxi is beneficial to hire? कौन से टाइप ऑफ टैक्सी बेनिफिशियल है हायर करने के लिए?
अब इसका आंसर तो ये होना चाहिए कि शॉर्ट डिस्टेंसेस के लिए तो टैक्सी बी है, लेकिन अगर आपको लॉन्ग डिस्टेंस जाना है, थ्री किलोमीटर से आगे आप जाना चाह रहे हैं तो फिर सॉरी टाइप बी है शॉर्ट के लिए, टाइप ए है लॉन्ग डिस्टेंसेस के लिए। बट जितना हमें ग्राफ यहाँ पर दिया हुआ है वो बहुत छोटी डिस्टेंस के लिए दिया हुआ है। ये कह रहे हैं कि जब तुम एक भी किलोमीटर नहीं गए एज पर this graph, जब आप ज़ीरो पर ही हो, डिस्टेंस आपने कवर की ही नहीं, तब भी ये कितने रुपये ले रहा है, फोर रुपीज़। वन किलोमीटर अगर आप जाते हो तो डिस्टेंस तो रुपये कितने लेगा ये, फोर पर देख लीजिए कौन सा पॉइंट है, सिक्स रुपीज़। जबकि हमारा ये वाला ग्राफ अगर आप नहीं जाते हो नहीं लेगा, और जब आप वन किलोमीटर जाओगे तो थ्री रुपीज़ लेगा, टू किलोमीटर के लिए सिक्स रुपीज़ लेगा। तो एज पर ग्राफ अगर हम देखें तो टैक्सी बी ज़्यादा बेनिफिशियल है, तो यानी कि taxi B, B type. What which of the following is not a solution of the line in figure A, इनमें से कौन सा फिगर ए की लाइन का सोल्यूशन नहीं है। जीरो फोर जीरो फोर तो हमें दिख रहा है, वन टू वन टू नहीं है क्योंकि वन टू यहाँ पर होना चाहिए। ऑप्शन आपका सी करेक्ट है। Which of the following equation represent the graph shown in figure B. Figure B में कैसा ग्राफ शो हुआ है, इसका हम पहले इक्वेशन बना भी चुके हैं। y equals to three x का ग्राफ शो हुआ है, that means y minus three x equals to zero. C option is correct. How many solution of a linear equation have, linear equation के कितने सोल्यूशन हो सकते हैं, बहुत सारे हो सकते हैं, आप जितना फाइंड करना चाहो एक्स में वैल्यू पुट करते रहो, वाई की वैल्यू निकालते रहो। Many. For what value of k the linear equation this has equal value of x and y. K की किस वैल्यू के लिए इसकी एक्स और वाई की जो इक्वल इक्वेशन है वो इक्वल होगी। Two x plus k y equals to eight. कोई भी एक वैल्यू ले लीजिए एक्स की, मान लीजिए एक्स और वाई की वैल्यू वन एंड वन है, two into one plus k into one equals to eight, that means two plus k equals to eight, that means k equals to eight minus two six. तो ऐसा के की वैल्यू सिक्स के लिए होगा। ओके, चलिए आगे आते हैं next. Over the past two hundred working days, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिछले दो सौ वर्किंग डेज में the number of defective parts produced in a machine is given in the following table. कितनी बार ऐसा हुआ कि एक भी डिफेक्टिव पीस प्रोड्यूस नहीं हुआ, पचास दिन। कितनी बार में एक हुआ, thirty two days. Two three four five six ऐसे आपको दिया हुआ है। कितने दिन ऐसा हुआ कि थर्टीन डिफेक्टिव बल्ब प्रोड्यूस हुए, तो ऐसा हुआ दो दिन। अब आपसे क्वेश्चन पूछा हुआ है फर्स्ट नो डिफेक्टिव, अच्छा प्रोबेबिलिटी आपको बतानी है कि एक भी डिफेक्टिव बल्ब प्रोड्यूस नहीं हुआ, एक भी डिफेक्टिव नहीं हुआ है, ऐसा फिफ्टी डेज हुआ है और टोटल डेज कितने हैं टू हंड्रेड, तो इसका आंसर हो जाएगा फिफ्टी बाई टू हंड्रेड। अच्छा डेसिमल में दिया हुआ है, चलिए फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी, वन बाई फोर यानी कि zero point two five. Option A is correct. At least one defective bulb, कम से कम एक डिफेक्टिव बल्ब तो प्रोड्यूस हुआ हो।
एक भी नहीं हुआ, ऐसा हुआ था ज़ीरो पॉइंट टू फाइव और कम से कम एक हुआ, उसके लिए आप क्या करेंगे, वन में से ज़ीरो पॉइंट टू फाइव को माइनस कर दीजिए तो एटलीस्ट का आ जाएगा, यानी कि zero point seven five, sorry option आपका डी सही है। या फिर आप ऐसे भी सोच सकते हो एटलीस्ट वन में one two three four five six seven eight कितने भी बल्ब हुए हो, आपको कम से कम एक चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा कितना भी हो सकता है। तो इन सबको जब आप ऐड करेंगे टू हंड्रेड में से बस फिफ्टी को ऐड नहीं करना है तो वन सेवेंटी फाइव आएगा, one seventy five by two hundred, three by four, three by four यानी कि ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव, आप डिवाइड करके देख लीजिए। More than thirteen defective bulb produce, तेरह से ज़्यादा हुए, तेरह से ज़्यादा तो है ही नहीं, तो यानी कि ज़ीरो होगा इसका। Next less than fourteen, less than fourteen में सभी है, क्योंकि सभी जितने भी बल्ब्स का हमें डेटा दिया हुआ है फोर्टीन से तो कम ही हुए हैं, तो यानी कि इसकी प्रोबेबिलिटी वन होगी। फुल प्रोबेबिलिटी जो होती है, complete probability, that is one. Prime number of defective bulb produce, prime numbers of defective bulb, prime number कौन कौन से होते हैं, two, three, five, seven, eleven, thirteen. तो इनमें देख लेते हैं, ट्वेंटी टू प्लस एटीन करिए, twenty two plus eighteen is thirty, thirty plus twelve is forty two, forty two plus ten is fifty two, fifty two plus six is fifty eight and fifty eight plus two is sixty, यानी कि सिक्सटी है हमारे even prime number defective bulbs के, सिक्सटी अपॉन टू हंड्रेड, यानी कि कौन सा आंसर सही होगा, sixty upon two hundred, zero से zero cancel, three two ज़ार six, three three two six, twenty तो कैंसिल होगा नहीं, sorry, two three ज़ार six, two ten ज़ार twenty, ten three ten, decimal लगाया थर्टी थ्री, तो यानी कि zero point three zero, option A correct है आपका। Okay, next, next word problem है आपकी। Here you see photograph of a farm house, यहाँ पर आपको एक फार्म हाउस की फोटो दी हुई है with the roof in the shape of pyramid, जिसकी रूफ जो है एक पिरामिड शेप में है, नीचे आपका एक स्क्वायर है और उसके ऊपर ट्रायंगल्स को जोड़ जोड़ के ऊपर से मिला के रूफ बनाई गई है। उसके बाद नेक्स्ट में एक स्टूडेंट ने क्या किया, मैथमेटिकल मॉडल बनाया फार्म हाउस की इस रूफ का। ये छत का मॉडल है, नीचे स्क्वायर और चारों तरफ ये रेक्टेंगल्स करके, और मेजरमेंट्स भी ऐड कर दिए कि ये ट्वेल्व है, ये ट्वेल्व है, ट्वेल्व है। Okay, the arctic, the attic floor A B C D is model is a square, ये नीचे स्क्वायर है। उसके बाद बीम जो इसको सपोर्ट करने के लिए रूफ है वो एजेस ये है, ई, ओके यहाँ से इंपॉर्टेंट है, E is mid point of A T, ये इसका मिड पॉइंट है, F is mid point of T B, okay B T, G is mid point of C T, ये इसका मिड पॉइंट है, H is mid point of, यानी कि सारे ये मिड पॉइंट्स करके उसने एक तरीके से यहाँ पर हो सकता है M P T mid point theorem का कोई यूज़ हो जाए। All the edges of the pyramid in the model have length twelve, सभी एजेस इस पिरामिड की ट्वेल्व ही है, ये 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 एवरीथिंग। ओके क्वेश्चन देख लेते हैं पहले, triangle T A B is, T A B triangle बताइए कैसा है, क्योंकि सभी एजेस ट्वेल्व है, ये भी ट्वेल्व, ये भी ट्वेल्व, ये भी ट्वेल्व, यानी कि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल हो जाएगा। What is the area of triangle T E F, T E F. Okay, this is good question. यहाँ से टी एफ का एरिया बताइए कितना होगा। टी एफ इक्विलेटरल ट्रायंगल है, that we know, लेकिन साइड कितनी है इसकी? अगर पूरी साइड ट्वेल्व थी तो ये सिक्स हो जाएगी क्योंकि ये मिड पॉइंट था, ये भी सिक्स हो जाएगी मिड पॉइंट था, और ये भी सिक्स हो जाएगा, क्यों? क्योंकि ये इसकी हाफ होती है जब आप मिड पॉइंट्स को मिलाते हैं। तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, root three by four into six का square, six into six. Equilateral triangle का एरिया होता है root three by four side का square, four two two jar four, two three jar six, two three jar six, three three jar nine, तो आंसर हो जाएगा nine root three square metre. Option A correct है आपका। What is the area of K L M N? Floor का एरिया बताइए। के एल एम एन फ्लोर है, फ्लोर की सारी साइड बारह है, तो ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व यानी कि वन फोर्टी फोर, क्योंकि स्क्वायर का एरिया साइड इंटू साइड होता है, one forty four square metre. Next, what is the total outer area of triangular parts? Total outer area कितना है ट्रायंगुलर पार्ट का? साइड तो ट्वेल्व है, तो यानी कि एक second, root three by four इसका निकाल लेते हैं, into twelve into twelve, four three jar twelve, twelve three jar thirty six root three, ये एक का एरिया है। और कितने ट्रायंगल्स इसमें लगे हुए हैं चारों तरफ, एक इस साइड पर लगा होगा, एक इस साइड पर, एक इस साइड पर, चारों तरफ हमने लगाए होंगे, यानी कि फोर ट्रायंगल्स हैं ऊपर, इंटू फोर आप कर देंगे, आंसर हो जाएगा one forty four root three square metre. Option C is correct. What will be the height of triangle T B C corresponding to the base B C? T B C कहाँ पर है? टी बी सी में आपको हाइट बतानी है कितनी होगी। <laughs> ओके, अब इसका एरिया आप एक तरीके से और निकाल सकते हैं। वैसे हमें इसका एरिया पता है थर्टी सिक्स रूट थ्री, हमने अभी एरिया एक ट्रायंगल का निकाला, लेकिन इसका area half base into height भी होता है। Base into height equals to area कर दीजिए जो कि हमने फॉर्मूला से निकाला है। तो बेस कितना है twelve, one by two into twelve into height equals to thirty six root three, two six are twelve, six उधर जाके अपॉन में चला जाएगा, height equals to thirty six root three by six, six six are thirty six, यानी कि सिक्स रूट थ्री आपका आंसर होगा। ऑप्शन सी is correct. ये थी आपकी वर्ड प्रॉब्लम्स, किस तरीके से बनाई गई है, फ्रेम की गई है, थोड़ा सा आइडिया आपको हो गया होगा। अब हम आते हैं एनसीईआरटी के क्वेश्चन पर। ये मैं थोड़ा सा जल्दी आपको समझाऊंगी। Find two rational number between three by five and one by two, ये भी मैंने बताया था, ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे आपके। सबसे पहले बेस आपको सेम करना है, टू से मल्टीप्लाई कर लीजिए, एलसीएम लेके इसको फाइव से कर लीजिए, थ्री टू ज़ार सिक्स बाई टेन, ये हो जाएगा फाइव बाई टेन। अब इसमें कितने नंबर्स आपको निकालने हैं, टू, तो यानी कि दोनों को ऊपर नीचे फिर से थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इंटू थ्री इंटू थ्री, ये हो जाएगा एटीन बाई थर्टी, ये हो जाएगा फिफ्टीन बाई थर्टी। एक सेकेंड, थ्री से क्योंकि हमें, हाँ ठीक है, तो उनके बीच में दो number sixteen by thirty and seventeen by thirty हो गया। चलिए next, a cube of side four centimetre contain a sphere touching its side. एक क्यूब है जिसके अंदर एक स्फेयर रखा हुआ है तुमने, हम लोगों ने, जिसकी जो सभी इसकी साइड्स को टच कर रहा है। वॉल्यूम बताइए जो गैप का है, इसमें आप इसका वॉल्यूम निकालिए, क्यूब का, और माइनस कर दीजिए स्फेयर का वॉल्यूम। अब इसमें क्यूब की साइड आपको कितनी दी हुई है, फोर सेंटीमीटर, तो क्यूब का वॉल्यूम क्या होता है, side into side into side, यानी कि four into four into four में से आप माइनस करेंगे। इसकी रेडियस कितनी हो जाएगी, इसका भी डायमीटर फोर हो जाएगा, रेडियस टू हो जाएगा, फोर बाई थ्री पाई को थ्री पॉइंट वन फोर लेना है, आर क्यूब यानी कि two into two into two. इसकी रेडियस टू हो जाएगी क्योंकि बिल्कुल सभी साइड को टच करता हुआ बनाया गया। अगर ये टू है तो इसका जो डायमीटर है वो भी टू होगा और रेडियस हाफ यानी कि टू हो जाएगी। इसको सॉल्व कर लीजिएगा, जो भी आंसर होगा वो आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। मैं आपको आंसर वैसे बता देती हूँ, जब आप सॉल्व करेंगे इसका आंसर आएगा थर्टी पॉइंट फाइव वन। इसका और पार्ट में है the height of a cone is sixteen, height sixteen है, रेडियस ट्वेल्व है। कर्व सरफेस एरिया बताइए, curve surface area pi R L होता है। उसके लिए सबसे पहले आपको स्लैंट हाइट निकालनी पड़ेगी। अगर ये सिक्सटीन है, ये आपका ये है, और ये ट्वेल्व है, तो हाइट निकालेंगे पहले आप पाइथागोरस को यूज़ करके, उसके बाद पाई आर एल सिंपल, पाई को थ्री पॉइंट वन फोर ले लेना। आंसर आप इसका फाइंड कर लीजिए। हाइट इसकी ट्वेल्व आएगी, सॉरी एक सेकेंड, ये तो गलती होगी, ये सिक्सटीन नहीं है, ये सिक्सटीन है भाई, एक सेकेंड, ये सिक्सटीन है, ये ट्वेल्व है, ये निकालिए आप, ये ट्वेंटी हो जाएगा। सिक्सटीन ट्वेंटी और ट्वेल्व का एक आपका ट्रिपलेट होता है और इसका आंसर आएगा, फाइंड करके देखिए, चेक कर लीजिएगा क्या आपका आंसर सही है, seven fifty three point six centimetre square, ये आपका आंसर आ रहा है, तो यानी कि सही है। नेक्स्ट, एक्स प्लस वन इसका एक फैक्टर है, find the value of a. X plus one अगर इसका एक फैक्टर है तो यानी कि x equals to minus one, इसका एक ज़ीरो भी होगा, जो इसका ज़ीरो वही इसका ज़ीरो, इसका ज़ीरो तो एक्स माइनस वन है, तो आप इसमें एक्स की जगह माइनस वन रखिए, ए इंटू माइनस वन का square plus, sorry minus one का cube plus minus one square minus two into minus one plus four a minus nine equals to zero कर दीजिए। इसमें सॉल्व करिए इस पूरे को, एक ही वैल्यू फाइंड करिए, एक ही वैल्यू आपकी आनी चाहिए टू। अगर टू आती है सॉल्व करने के बाद यानी कि आपका आंसर करेक्ट है, अदरवाइज not. Next में आपको सिंप्लीफाई करना है root forty five, three root twenty, four root five. चलिए रूट फोर्टी फाइव देखते हैं पहले। नाइन फाइव ज़ार फोर्टी फाइव होते हैं तो इसको लिख सकते हैं नाइन में से थ्री बाहर आ जाएगा क्योंकि nine into five forty five लिख सकते हैं, नाइन क्योंकि थ्री का स्क्वायर होता है तो ये थ्री बाहर आ जाएगा, रूट फाइव बचेगा, minus three root twenty, root twenty को हम फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी लिख सकते हैं, फोर में से टू बाहर आ जाएगा, टू इंटू टू एक पेयर बाहर आ जाएगा तो ये टू रूट फाइव हो जाएगा प्लस फोर रूट फाइव। अब सभी लाइक टर्म से ऐड हो जाएंगे, three root five, four root five, seven root five हो जाएगा, seven root five minus two root five is five root five, तो इसका फाइव रूट फाइव आंसर होगा। आगे आते हैं, अगला क्वेश्चन है curve surface area of a right circular cylinder is इतना, if the radius of the base is zero point seven find its height. आपको एरिया दिया हुआ है, बेस सिलेंडर के बेस का रेडियस are दिया हुआ है, हाइट आपको बताना है। सी एस से क्या होता है सिलेंडर का, that is Pi r square h. तो no no this is volume, sorry, two pi r h, two pi r h. अब आपको यहाँ पर आर पता है, एच निकाल दीजिए, this is equals to four point four करके। Next point three four lie on this graph, find the value of a. इसमें एक्स की जगह थ्री रखिए, वाई की जगह फोर रखिए, तो ये हो जाएगा आपका three into four is equals to a into three plus seven. अब इसको सॉल्व कर दीजिए, ट्वेल्व, ये माइनस सेवन हो जाएगा इधर आकर, equals to three a, so this is equals to five equals to three a, तो ए हो जाएगा आपका फाइव बाई थ्री। ये आपका फाइनल आंसर है। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन, सेक्शन टू पर आते हैं। यहाँ पर सभी क्वेश्चन थ्री मार्क के हैं। Draw the graph of this on graph paper. इसका ग्राफ पहले तीन पॉइंट निकाल लीजिए, एक्स में वैल्यू पुट करिए, वाई की वैल्यू निकालिए, उसके बाद उन तीनों को ग्राफ के ऊपर प्लॉट करके स्ट्रेट लाइन बननी चाहिए आपकी, स्ट्रेट लाइन बनती है तो आपका आंसर सही है। नेक्स्ट रैशनलाइजेशन का क्वेश्चन है, आउट ऑफ एनसीईआरटी है बट मुश्किल नहीं है। किससे मल्टीप्लाई करेंगे आप, नीचे वाले के उल्टे साइन से करते हैं हमेशा। रूट थ्री नीचे हो जाएगा six minus four root three, तो ये हो जाएगा six minus four root three का स्क्वायर, और नीचे हो जाएगा a plus b into a minus b, यानी कि a square minus b square. So this is thirty six a square minus b square minus, sorry plus b square minus two a b, और नीचे क्या हो जाएगा thirty six minus four root three का स्क्वायर आप कैसे करेंगे, फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन और रूट थ्री का थ्री, सिक्सटीन थ्री ज़ार फोर्टी एट, तो इसको सॉल्व कर लीजिएगा, फोर्टी एट जो भी ऊपर आएगा और नीचे आपका रह जाएगा minus, two one twelve, minus ऊपर ले जाएगा, कुछ कैंसिल होता है तो अच्छी बात है, अदरवाइज ऐसे ही आंसर छोड़ देना है। इसका आंसर मैं आपको बता देती हूँ, आंसर होगा इसका, ओके कॉन्जुगेट तो छोड़ दीजिए, आंसर होगा इसका four root three minus seven, यानी कि ट्वेल्व से ऊपर वाला नंबर कैंसिल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, फैक्टराइज करिए इसको, या फिर दिस, दिस फॉर्मूला तो इज आउट ऑफ सिलेबस, ये तो एनसीईआरटी ने आउट ऑफ सिलेबस बोला है, x cube y cube minus three a b c. अब केवी ने क्यों दिया आई डोंट नो, बट ये फॉर्मूला नहीं है आपके कोर्स में, ये प्रूफ करने के लिए नहीं आएगा कि सीबीएसई ने हटा दिया। एक क्वेश्चन आउट ऑफ कोर्स है, थर्ड ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन जो है। नेक्स्ट, इस फिगर में तीन आपको लाइंस दी हुई है, find the value of y, y की वैल्यू बताइए। ये अगर टू वाई है, ये भी टू वाई हो जाएगा, this is also two y, ये भी two y, vertically opposite angle से one two three four five, okay sorry sorry sorry, this is five y, एक सेकेंड रुक जाइए, this is five y, so ये भी फाइव वाई हो जाएगा। अब इन सबको ऐड कर दीजिए, सभी का सम थ्री सिक्सटी हो जाएगा, five six seven eight nine, nine plus five fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen, eighteen y, this is equals to three sixty, क्योंकि कंप्लीट एंगल इतना ही होता है, तो वाई की वैल्यू हो जाएगी एटीन टू ज़ार thirty six, twenty degree. Okay next, A B C D quadrilateral है, P Q R S mid point है इन साइड्स के, प्रूव that ये एक पैरेललोग्राम है। ऐसा कोई क्वेश्चन है ये, ए, ए बी सी डी और मिड पॉइंट ये हैं इसके। उसके बाद आपको प्रूव करना है पैरेललोग्राम होगा। ये क्वाड्रिलेटरल की फर्स्ट एक्सरसाइज का क्वेश्चन है, इसका प्रूफ आप देख लीजिएगा। इसमें ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट करके आपको जाना होता है। कंस्ट्रक्ट करना है ट्रायंगल, बी सी पहले फाइव सेंटीमीटर कर लीजिए, एंगल बी बनाइए सेवेंटी फाइव, पहले बनाइए सिक्सटी से नाइन्टी, नाइन्टी और सिक्सटी के बीच में बनेगा सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव से नाइन कट कर लीजिए, इसको यहाँ से ज्वाइन कर दीजिए। फिर इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींचिए, यहाँ पे रख के एक आर्क ऊपर एक आर्क नीचे, यहाँ पर रखकर एक आर्क ऊपर एक आर्क नीचे, दोनों को ज्वाइन करिए। जहाँ पर ये प्रीवियस लाइन को कट करेगी ये हमारा पॉइंट ए हो जाएगा, ए बी सी आपका ट्रायंगल हो जाएगा ये वाला। इस क्वेश्चन की प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा, या तो सम वाला या माइनस वाला, यही क्वेश्चन आएगा। और ये क्वेश्चन थ्री मार्क में बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट, थर्टी सर्कुलर प्लेट्स जिनकी रेडियस आपको दी हुई है, थिकनेस दी हुई है, एक दूसरे के ऊपर आपने रख के एक सॉलिड बनाया। प्लेट्स सर्कुलर होती है, सर्कल के ऊपर सर्कल जब आप रखते हैं तो आपका सिलेंडर बनता है, ध्यान रखना। तो थर्टी सर्कुलर प्लेट्स हैं, थिकनेस कितनी है, थ्री सेंटीमीटर। एक की थिकनेस थ्री है तो थर्टी की कितनी हो जाएगी, थर्टी इंटू थ्री यानी कि नाइन्टी सेंटीमीटर। कहने का मतलब है जो आपका बना है ये, अ, स-, अ, सिलेंडर, इसकी जो हाइट है वो नाइन्टी सेंटीमीटर है। फोर्टीन रेडियस आपको ऑलरेडी दी हुई है। आपको टी एस सी निकालना है। टी एस सी क्या होता है, two pi R into R plus H. R आपको पता है फोर्टीन है, एच आपको पता है नाइन्टी है। इसका आंसर निकाल देंगे आप लोग। मैं आपको इसका करेक्ट आंसर बता देती हूँ। इसका आंसर है nine one five two centimetre square. अब चेक कर लेना यही आता है क्या आपका। थर्ड सेक्शन पर आते हैं, फाइव मार्क क्वेश्चन हैं आपके। यहाँ पर ये एन सी ई आर टी का क्वेश्चन है, ये इक्वल दिए हुए हैं, ये इसके इक्वल दिया हुआ है। आपको क्या प्रूव करना है, A B D, A B D ये ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है किसके, ए सी ई के, ए सी ई के। ओके, तो दोनों ट्रायंगल में सबसे पहले this side equals to this side, ये दोनों बराबर है, ये एंगल इसके, ये वाली साइड इसके बराबर है। एक सेकेंड, तीन चीज़ें हमें इक्वल ढूंढनी है ना। सबसे पहले तो ए बी डी ये वाला जो ट्रायंगल है छोटा, और ए सी डी इसमें ये वाली साइड ए डी इसके इक्वल है इस वाले ट्रायंगल की, क्योंकि दी हुई है क्वेश्चन में। दूसरी चीज़ B D equals to E C है, ये भी दी हुई है। तीसरी चीज़ देखिए क्या होगी, अब अंदर वाले ट्रायंगल को आप देखिए एक बार, इस वाले में, इस वाले ट्रायंगल में ये साइड इक्वल थी तो इनके ऑपोजिट एंगल भी बराबर होंगे। कहने का मतलब है कि ये वाला एंगल इसके बराबर होगा, अगर ये दोनों इक्वल है तो इनके एडजेसेंट एंगल भी इक्वल होंगे, ये एंगल इसके इक्वल हो जाएगा। तो तीसरी चीज़ आपको एंगल मिल जाएगी, तो बाई साइड एंगल साइड ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। नेक्स्ट, इस फिगर में बी ए ए सी के बराबर है, ये इसके इक्वल है। डी ई जो है डी एफ के बराबर है, ओके, ये इसके इक्वल है। उसके बाद बी ए, बी एफ जो है वो ई सी के, सी के बराबर है, ठीक है, ये दोनों आपस में इक्वल है। एक second, this is equals to this, okay. हमें इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट करना है। अगर ये दोनों आपस में इक्वल है दैट मीन्स, अच्छा नहीं एक सेकेंड, बी ए डी के भी बराबर है, ये जो बी ए है ये डी ई के बराबर है, तो यानी कि एक साइड इक्वल हो गई। अब अगर ये साइड इक्वल है और ए बी पहले से इसके बराबर और ये इसके बराबर है तो ये दोनों भी आपस में इक्वल हो गई, दो साइड्स तो हमें मिल गई, ये इसके इक्वल और ये वाली साइड इसके इक्वल, ओके, तीसरी साइड देखिए क्या है, ये अगर इसके इक्वल है, दोनों में E F C F add कर दीजिए। So this plus C F will be equals to C E plus C F, ये ऐड कर दीजिए। ऐसे कुछ क्वेश्चन एन सी ई आर टी में भी है, तो ये पूरी साइड बी सी जो है पूरी साइड ई एफ के इक्वल हो जाएगी, थर्ड साइड भी इक्वल हो जाएगी, बाई साइड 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 दोनों ट्रायंगल्स जो है वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। नेक्स्ट, आपको ब्लड ग्रुप दिया हुआ है कुछ बच्चों का, इस डेटा को आपको फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल में बनाना है और कौन सा सबसे ज़्यादा कौन सा सबसे रेयरेस्ट ब्लड ग्रुप है वो बताना है। तो यहाँ पर बना लीजिए A B O A B, इतने ही है ना। इसको एक एक काउंट मत करना, उसमें बहुत गलतियाँ होती है। सबसे पहले ए आया, ए के सामने एक टेलीमार्क लगा दो, बी आया एक और लगा दो, ओ आया एक टेलीमार्क, दूसरा टेलीमार्क, ए बी आया एक, फिर ए आया, फिर ओ आया, फिर बी आया। तो इस तरीके चलते रहे, इसे फाइव आए तो क्रॉस लगा दीजिए, फिर उसके बाद काउंट कर लेना कि कितने हैं। मैं आपको वैसे बता देती हूँ, ए जो है वो नाइन टाइम्स आया, बी जो है वो सिक्स टाइम्स आया है, ओ जो है वो ट्वेल्व टाइम्स आया और ए बी जो है वो सिर्फ थ्री टाइम्स आया है इस टेबल में। तो रेयरेस्ट कौन सा है, ए बी, और मोस्टली अकर्ड कौन सा है, O. Next, the angle subtended by an arc at centre, centre पे जो एंगल सबटेंड करती है एक आर्क वो अदर पार्ट में बने हुए एंगल का डबल होता है। ये most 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 important theorem है। Sixty percent chances, eighty percent chances है बल्कि कि ये थ्योरम हमेशा एग्जाम में आती ही है, बहुत कम ऐसा हुआ कि फाइनल एग्जाम में ये ना आए। प्रूव करना है आपको कि सेंटर का एंगल अदर पार्ट में बने हुए एंगल का डबल है। थर्टी सेवन मिनट की वीडियो हो गई है, चलिए बता देती हूँ थोड़ा सा हिंट। इसे तो एन सी ई आर टी से आप इसकी एक्सप्लेनेशन देख लीजिएगा। सबसे पहले कंस्ट्रक्शन में हम इसको ज्वाइन करते हैं, उसके बाद इस ट्रायंगल में लिखते हैं कि ये वाली साइड, एक सेकेंड, कि ये वाली साइड इस वाली साइड के इक्वल है क्योंकि दोनों रेडियस है। अब दोनों इक्वल है तो ऑपोजिट एंगल यानी कि ये और ये एंगल बराबर हो जाएंगे। उसके बाद ये वाला जो बाहर वाला एंगल है, क्योंकि हमने इस ट्रायंगल की एक साइड को बढ़ाया हुआ है, ये वाला एक्सटीरियर एंगल है, इन दोनों के सम के इक्वल होगा। तो दोनों क्योंकि इक्वल है तो हम डबल कर सकते हैं इसको, ये प्लस ये अगर है तो इसको भी इसी के इक्वल लिख दीजिए। तो यानी कि ये जो एक्सटीरियर एंगल है ये डबल है ऊपर वाले एंगल का, this is double this, similarly ये इसका डबल है, फिर दोनों को ऐड कर देते हैं तो ये पूरा इस पूरे का डबल है, हेंस प्रूव्ड। ये था आपका paper. Hopefully most of the questions आपको आते हों। थोड़े से out of N C E R T questions आप इस बार डेफिनेटली पूछे जाएंगे, तो कॉन्सेप्ट आप क्लियर करके चलिएगा। So thank you so much for watching and all the best for your exam. बाकी जो रिमेनिंग सब्जेक्ट्स हैं उनकी वीडियो भी मैं बहुत जल्दी अपलोड कर दें कर दूँगी।